साथियों, यदि आप किसी भी प्रकार का लोन लेते हैं तो बैंक आपसे तीन साल के Form No. 16 आपसे मांगती है। अब हो सकता है ऐसी कंडीशन आपके सामने आ सकती है कि आपके डीडीओ ने जो आपको Form No. 16 दिए थे वो Form No. 16 कहीं भूलवश आपसे गुम हो गए हैं। ऐसी कंडीशन में आपको बड़ी समस्या, आपके सामने बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है। तो आप फिर क्या करते हैं, आप स्टेशनरी पे जाते हैं, वहाँ से Form No. 16 खरीदते हैं, फिर उन्हें फुलफिल करते हैं, जैसे तैसे अपने डेटा का जुगाड़ करके उन्हें फुलफिल करते हैं। उन डेटा का जुगाड़ करने में आपको काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। जब आपका फॉर्म फुलफिल हो जाता है उसके बाद आप डीडीओ को डीडीओ से प्रमाणित कराते हैं और उसके बाद आप बैंक में जाकर उन्हें जमा करते हैं और कहीं आपका लोन सैंक्शन हो पाता है। तो साथियों, ये प्रक्रिया बहुत लंबी हो जाती है और टेढ़ी भी हो जाती है और आपको इसमें बहुत समस्या का सामना भी करना पड़ता है। परंतु मैं RAM NIWAS MEHRA आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा कि यदि आपसे आपका किसी भी वर्ष का Form No. 16 गुम हो गया है और यदि आपने आपका आईटीआर ऑनलाइन किया है तो आप आपके जो Form No. 16 है उनको ई फिलिंग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। वही प्रक्रिया मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो आप वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको एक कार्य को आसान करती है वो मैं लगातार RAM NIWAS MEHRA इस चैनल पर सबसे पहले आपको देता रहता हूं। तो चलिए साथियों, देख लेते हैं वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से आप किसी भी सत्र के आपके जो Form No. 16 है वो बड़े आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे।
आपके Form No. 16 आपको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको आ जाना है आपके सिस्टम में जो क्रोम ब्राउज़र होता है उस पर, और आपको यहाँ सर्च बार में जैसा कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है ई फिलिंग, ऐसा लिखकर आपको सर्च करना है। जैसे आप ये लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने ये साइट आ जाएगी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की। Income tax department home name से आपको पहली ही साइट मिलेगी। इस साइट पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ कर, क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन अब आपके सामने यहाँ खुलकर आएगी। तो अब आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, जहाँ मेरा कर्सर जा रहा है साथियों वहाँ आपको देखना है कि लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी, जहां आपको यूज़र आईडी डालने के लिए कहा जाएगा। तो यूज़र आईडी आपके पैन नंबर ही होते हैं, तो आप यहाँ आपके पैन नंबर एंटर कर लीजिएगा। जैसे ही आप पैन नंबर एंटर करेंगे आपके सामने कंटिन्यू का ऑप्शन जो यहाँ है वो एक्टिव मोड पर आ जाएगा। तो आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने अब यहाँ पर डिस्प्ले होगी। तो ऊपर आपके पैन नंबर आपको यहाँ दिखाए जाएंगे। अब आपको यहाँ एक चेक बॉक्स मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब आपके जो भी पासवर्ड आपने डिजाइन कर रखे हैं वो पासवर्ड आपको यहाँ एंटर कर लेना है।
पासवर्ड एंटर करने के उपरांत आपको यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन एक्टिव मोड में दिखाई देगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब आप इनकम टैक्स विभाग की होम साइट पर या इनकम टैक्स विभाग को लॉगिन कर चुके हैं। आपसे संबंधित इंफॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले होती रहेगी। आपने जो आपके आईटीआर फाइल किए हैं उनकी इन्फॉर्मेशन यहाँ डिस्प्ले होती रहेगी। साथियों, आपने जो आपका आईटीआर जो फाइल किया है, यदि उससे रिलेटेड आप मुझसे कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मैं निश्चित ही आपके लिए अलग से वीडियो जारी कर दूंगा। आज के वीडियो में मेरा जो टॉपिक है कि आपको 16 नंबर आपके कैसे डाउनलोड करने हैं इनकम टैक्स विभाग की साइट से, वो टॉपिक है, तो मैं उसी टॉपिक पर आपसे बात करूंगा। तो साथियों, अब आपको यहाँ आना है, यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा फाइल नेम से। तो आप जब यहाँ फाइल पर क्लिक करेंगे, यदि आप मोबाइल पर वर्क कर रहे हैं तो आपको थोड़ा यहाँ लॉन्ग प्रेस करना है। फिर आपको यहाँ पर दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा इनकम टैक्स रिटर्न का, तो आपको यहाँ आगे आ जाना है। अब आपको यहाँ नीचे दूसरे नंबर पर फिर ऑप्शन मिल जाएगा व्यू फिल रिटर्न नेम से, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह से इंफॉर्मेशन अब शो हो जाएगी। आपके असेसमेंट ईयर की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ शो होगी। आप कौन से असेसमेंट ईयर का जो आपका 16 नंबर डाउनलोड करना चाहते हैं वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलती रहेगी। तो आप यहाँ से देख लीजिएगा असेसमेंट ईयर। उसके बाद आपको यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शन दिखाई देंगे जहाँ मेरा कर्सर जा रहा है। तो यहाँ आपको एक ऑप्शन अवेलेबल करवाया हुआ है डाउनलोड फॉर्म का। तो साथियों, यहाँ क्लिक करके आप फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि ये मेरे पहले असेसमेंट ईयर का यहाँ से फॉर्म नंबर हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करें हम दूसरे असेसमेंट ईयर जैसे 2022-23 का, यदि हम फॉर्म नंबर 16 डाउनलोड करना चाहते हैं तो वही ऑप्शन आपके सामने यहाँ मिल जाएगा डाउनलोड फॉर्म का। तो साथियों, मैं आपको यहाँ डाउनलोड करके भी बता देता हूँ कि आपको यहाँ डाउनलोड फॉर्म जो आपको मिल रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप डाउनलोड फॉर्म पर क्लिक करेंगे, कुछ समय प्रोसेस होगी और आपका फॉर्म आपके सामने डाउनलोड होकर आ जाएगा। अब आपको फॉर्म को ओपन करने के लिए यहाँ मिल जाएगा वो फॉर्म जो आपने डाउनलोड किया है। तो इस तरह से आपका जो ये फॉर्म नंबर 16 है साथियों पूरा अब आपके सामने खुलकर आ चुका है। आप यहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं जो आपने आईटीआर ऑनलाइन करते समय जो फिल की होगी वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ दिखाई देगी। तो आपको इस फॉर्म नंबर 16 को पूरी तरह से आपके पास डाउनलोड करके रख लेना है। जिस जिस भी असेसमेंट ईयर को आपको फॉर्म नंबर 16 डाउनलोड करना है, ये प्रक्रिया अपनाकर उस, उस असेसमेंट ईयर की आप फॉर्म नंबर 16 डाउनलोड कर लीजिएगा। जब आप तीन साल की फॉर्म नंबर 16 अधिकतर बैंक मांगती है तो तीन साल की फॉर्म नंबर 16 आप डाउनलोड करने के बाद उन्हें प्रिंट आउट ले लीजिएगा। उसके बाद आपके डीडीओ के पास जाइएगा, उनसे उन्हें प्रमाणित करा लीजिएगा। हालांकि ये साथियों इनकम टैक्स विभाग की होम साइट से आपने निकाला है, बाकायदा इस पे इनकम टैक्स विभाग का लोगो आता है और आपका आईटीआर बिल्कुल क्लियर हो चुका है, तो आप कोई दिक्कत नहीं है, बैंक ऐसे भी मान सकती है। परंतु कोई मैनेजर आपसे कहे कि आप इन्हें प्रमाणित करा के दीजिए, तो आप आपके डीडीओ के पास जाइए, इनकी प्रिंट आउट लीजिए और अपने डीडीओ से इनको प्रमाणित करवा लीजिए और फिर आप बैंक में इन्हें जमा कर दीजिए। और इस तरह से साथियों, आपके जो Form No.16 की जो कठिनाई थी, आपके Form No.16 यदि आपसे गुम हो चुके थे तो आप सभी प्रक्रियाओं से बच सकते हैं। अनावश्यक प्रक्रिया जो आप फॉलो करते हैं कि आपको वापस डेटा इकट्ठा करना है, Form No.16 भरना है, फिर डीडीओ से प्रमाणित करवाना, वो अनावश्यक समय आपका बच सकता है। और यदि आपने इस वीडियो की हेल्प ली तो चंद मिनटों में आपके जो घूमे हुए 16 नंबर फॉर्म है वो चंद मिनटों में आपके हाथ में होंगे।
तो उम्मीद करता हूँ साथियों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, और जानकारी अच्छी आपको लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताइएगा कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। और हाँ साथियों, इस जानकारी को हमारे अन्य साथियों तक पहुंचाना ना भूलिएगा, क्योंकि हो सकता है उनको भी ऐसी समस्या का सामना करना पड़ रहा हो, तो ये वीडियो उनके लिए हेल्पफुल होगी। मिलते हैं साथियों इसी तरह के नवीन अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।